हेलो दोस्तों, आज का टॉपिक है electricity and circuits. मैं हरिंद्र लोधी स्वागत करता हूं आप सभी को चैनल Electronic Mystery में। आज हम NCERT की बुक class 6 में chapter number 12 electricity and circuit के टॉपिक पढ़ने वाले हैं। तो शुरू करते हैं electricity कंडक्टर्स एंड इंसुलेटर्स। तो electricity में कंडक्टर्स क्या होते हैं और इंसुलेटर्स क्या होते हैं, तो हम इस टॉपिक में, इस चैप्टर में ये देखने वाले हैं कि electricity के लिए कंडक्टर क्या है और इंसुलेटर क्या है। यहाँ पे कंडक्टर की अगर डेफिनेशन देखें, material which allow electric current to pass through them are conductors of electricity. Means वो मटेरियल जो कि करंट को पास होने के लिए अलाउ करते हैं, अपने में से करंट को फ्लो होने देते हैं, वो उस electricity के कंडक्टर कहलाते हैं। उसी प्रकार से इंसुलेटर जो होते हैं, insulator do not allow electric current to pass through them, मतलब इंसुलेटर अपने में से इलेक्ट्रिक करंट को पास नहीं होने देते। तो मैंने एक छोटा सा टेबल बनाया है, इसमें दिखाया है कि कौन-कौन से ऑब्जेक्ट हैं जो कि electricity के लिए कंडक्टर हैं और इंसुलेटर हैं। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट, जैसे हमने एक की लिया है, की जो कि मेटल का है, तो मेटल, मेटल जो मटेरियल है, यहाँ पे, यहाँ ये मटेरियल का कॉलम है और ये टाइप हो गया। तो जो की है वो मेटल का है, तो वो टाइप होगा कंडक्टर। इरेजर, इरेजर किसका बना होता है? रबर का बना होता है, तो वो होगा इंसुलेटर, इससे करंट फ्लो नहीं करेगा। स्केल प्लास्टिक का बना होता है तो इंसुलेटर। मैच स्टिक वुड यानी लकड़ी की बनी होती है, तो वो एज अ इंसुलेटर होता है। वैसे ही ग्लास बैंगल जो ग्लास का होता है वो इंसुलेटर होता है, और आयरन नेल मेटल की होती है तो कंडक्टर होता है। अगले हम कुछ सिंबल्स देखेंगे जो कि, अ, बेसिक इलेक्ट्रिकल के सिंबल्स हैं, Circuit के सिंबल्स हैं। तो हम देखते हैं symbols of electric component. Symbols of electric components में क्या है, इलेक्ट्रिक कंपोनेंट हमारे पास सिंबल्स हैं कि Circuit में जो कॉमन, अ, सिंबल्स यूज होते हैं। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक सेल, इलेक्ट्रिक सेल का सिंबल्स इस तरीके का होगा, एक बड़ा वाला, अ, एक बड़ा वाला डंडा रहेगा और एक छोटा रहेगा। जो छोटा वाला टर्मिनल है वो कनेक्ट रहेगा, माइनस टर्मिनल होता है, और जो इधर जो बड़ा वाला डंडा रहेगा वो प्लस टर्मिनल होता है। उसी प्रकार से अगर इलेक्ट्रिक बल्ब का हम सिंबल देखते हैं तो कुछ इस तरीके से होता है। तो ये अगर आप, अ, Circuit में बनाते हैं तो इसको ऑफ बल्ब की तरह देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर मैं एक इस तरीके से बनाएँगे तो ये इस कंडीशन में बल्ब ऑन है ऐसा बोल सकते हैं। स्विच इन ऑन पोजीशन, अगर स्विच है, स्विच का सिंबल जो होगा, लेकिन किसमें है, ऑन पोजीशन में। ऑन पोजीशन में मतलब ये कनेक्ट है पूरी तरीके से, ठीक है। स्विच क्लोज है, ऑन पोजीशन में है। और switch in off position, off position क्या रहेगी, यहाँ पर स्विच देखिए, यहाँ पे कनेक्शन नहीं है। टर्मिनल इसको वन टर्मिनल, इसको टू टर्मिनल मान लीजिए, वन टू, जो हमारा एक टर्मिनल है दूसरे से कनेक्ट नहीं है, तो यहाँ पर स्विच ऑफ पोजीशन में है। battery, battery का साइन कुछ इस तरीके से होता है कि यहाँ पर मान लो मैंने आपको इलेक्ट्रिक सेल का सिंबल बनाया था, ये इलेक्ट्रिक सेल का सिंबल है। battery के सिंबल में मल्टीपल ऑफ मतलब एक या एक से अधिक सेल का कनेक्शन होना, वो battery बन जाता है। तो battery प्लस माइनस फिर प्लस फिर माइनस, ये सीरीज में कनेक्शन है, ठीक है। तो इस तरीके से ये battery का सिंबल क्रिएट होता है। वायर, वायर हम सिंपल एक इस तरीके से लाइन से डिनोट करते हैं। What is battery? तो battery क्या होती है, we connect two और more cells together. We connect two और मोर सेल्स मींस वन और टू, और इससे अधिक हम सेल्स कनेक्ट कर सकते हैं। The positive terminal of one cell means एक सेल का positive terminal is connected to the negative terminal of the next cell. Means ये जो पॉजिटिव टर्मिनल है एक सेल का, दूसरे सेल के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट रहेगा, इज कॉल्ड अ battery. तो इसी तरीके से हम कनेक्शन बनाते हैं। अगर हम आ, ये दो सेल का है, आप इसको तीन सेल का एक और इधर कनेक्ट कर देंगे, यहाँ पे प्लस टर्मिनल आएगा, यहाँ पे माइनस टर्मिनल आएगा। अगर आपने इलेक्ट्रिक टॉर्च देखी है जो हम घर में यूज़ करते हैं, उनके कनेक्शन देखेंगे तो इस तरीके से battery उनमें लगी रहती हैं। आप टीवी के रिमोट में देख सकते हैं। तो ऐसे मल्टीपल यूजेस हैं battery के, जो आप एप्लीकेशंस आपके आसपास हैं आप वहां पर देख सकते हैं। तो जो ये वाला टर्मिनल होता है सेल में, ये पॉजिटिव टर्मिनल होता है, ये कंप्लीट सेल रहेगा और ये नेगेटिव टर्मिनल रहेगा, ठीक है। अगर हम Circuit की बात करें, Circuit में battery का कनेक्शन कैसा रहता है वो हम देखते हैं। यहाँ पर ये battery मैंने कनेक्ट की है, plus minus terminal, plus minus terminal, यानी यहाँ पे दो Circuit सिमिलर हैं, लेकिन एक Circuit स्विच ऑन कंडीशन में है और एक स्विच ऑफ कंडीशन में है। तो यहाँ पे स्विच ऑफ दिखेगा आपको, यहाँ पे स्विच ऑन कंडीशन दिखेगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पे स्विच ऑन है। स्विच ऑन है मीन्स अभी करंट Circuit एकदम क्लोज है, क्लोज लूप बन गया है, हमारा Circuit पूरा काम करेगा। तो इस तरीके से हमारा करंट का प्रवाह होगा और यहाँ पे बल्ब ऑन हो जाएगा। इसी प्रकार अगर स्विच ऑफ कंडीशन देखते हैं तो यहाँ पर जो Circuit है कंप्लीट नहीं हो रहा है, यहाँ तक जाता है पाथ और यहाँ पर इनकम्प्लीट Circuit है स्विच ओपन होने की वजह से। तो इस वजह में ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा और करंट का फ्लो सिर्फ यहाँ तक होगा, ये Circuit कंप्लीट नहीं होने की वजह से बल्ब नहीं जलेगा। तो आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। Thank you.